जंगली फूल सर्दियों का पूरा मौसम नसरुद्दीन ने अपने बगीचे की देखरेख में बिताया वसंट आते ही हर तरफ मनमोहक फूलों ने अपनी चाता बिखेरी बेहतरीन गुलाबों और दूसरे शांदार फूलों के बीच नसरुद्दीन को कुछ जंगली फूल भी जांकते दिख गए नसरुद्दीन ने उन फूलों को उखादा कर फिंक दिया कुछ दिनों के भीतर वे जंगली फूल और खर्पतवार फिर से उग आए नसरुद्दीन ने सोचा क्यों ना उन्हें खर्पतवार करने वाली दवा का छिदकाव करके नश्ट दूर कर दिया जाए लेकिन किसी जानाकार ने नसरुद्दीन को बताया कि ऐसी दवाए अच्छे फूलों को भी कुछ हद तक नुकासान पहुँचाएंगी निराश होकर नसरुद्दीन ने किसी अनुभावी माली की सलाह लेने का टाई किया ये जंगली फूल, ये खर्पतवार माली ने कहा या तो शादी शुदा होने की तरह है जहां बहुत सी बाते अच्छीन होती इन है तो कुछ अनाचाही दिक्कते और टकलीफे भी पैदा हो जाती है अब मैं क्या करू नसरुद्दीन ने पूछा तुम अगर उन्हें प्यार नहीं कर सकते हो तो बस नजरंदास कराना सीखो इन चीजों की तुमने कोई ख्वाहिश तो नहीं की थे लेकिन अब वे तुम्हारे बगीचे का हिस्सा बन गई है